हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 8 मई सन 2020, दिन शुक्रवार, कृष्ण पक्ष, ज्येष्ठ मास, संवत 2077, तिथि प्रतिपदा, नक्षत्र विशाखा, राहु काल 10:30 से 12, दिशा शूल पश्चिम दिशा। आज हम बात करेंगे शनि की महादशा के बारे में। बहुत लोग शनि की महादशा को लेकर के भयभीत हो जाते हैं और बहुत लोग शनि की महादशा को लेकर के प्रसन्न हो जाते हैं। अब शनि की महादशा एक या दो दिन की तो है नहीं, पूरे 19 वर्ष शनि की महादशा रहती है। सबसे बड़ी महादशा शुक्र की होती है 20 साल की। ये तीन दशाएं बड़ी होती हैं, शुक्र की, फिर शनि की और फिर राहु की 18 वर्ष की। जिस व्यक्ति की आयु लंबी होती है, अच्छी खासी आयु का व्यक्ति होता, दीर्घायु होता, तो दीर्घायुवान व्यक्ति के जीवन में करीब करीब शनि की महादशा 3 बार आ ही जाती है। 30 साल लग जाते हैं इसकी एक दशा में, साइकिलिंग में। तो शनि की महादशा 19 वर्ष कई बार जीवन को बड़ा संघर्ष में बना डालती है। एक बात मेरे सभी दर्शक यहाँ ध्यान रखें, ऐसा नहीं है कि शनि ऐसा करते हैं। शनि तो न्यायमूर्ति हैं, शनि न्याय के देव हैं, शनि न्याय करते हैं, अन्याय नहीं करते हैं। जैसे जिसने कर्म किए होते हैं उन कर्मों का फल उस व्यक्ति को मिलता है। मोटी सी भाषा में ऐसा समझ लें मेरे दर्शक, अगर अच्छे कर्म किए हैं तो जब शनि की महादशा आएगी उन कर्मों का आपको बहुत जल्दी से फल मिलता है, अच्छा फल मिलता है। और यदि कर्म बुरे हैं तो परिणाम भी अच्छा नहीं मिलता है। जैसे देखा आपने कि कई बार व्यक्तियों के काम रुक जाते हैं, और छोटे छोटे काम अटक जाते हैं और उस नगर में, उस कॉलोनी में कोई अच्छा अफसर आ जाता है, बहुत तेज़ी से काम लोगों के बन जाते हैं। जो गड़बड़ घोटाला करते हैं उनको उनकी सज़ा मिलती है और जो सही से काम करते हैं उनको न्याय मिलता है। ऐसे ही शनि है, न्यायमूर्ति है। जब जब शनि की महादशा आए या आपको लगे कि अब मेरी जन्म पत्रिका के हिसाब से मुझे शनि की महादशा आने वाली है, हमें उससे पहले ही कुछ इंतजाम कर लेने चाहिए। आप में से ऐसे बहुत लोग होंगे जिनके पास जन्म पत्रियां नहीं है, तो हाथ की रेखाओं से भी आप जान सकते हैं कि शनि का क्या फल है और इसके फल के लिए हमें क्या उपाय कर लेना चाहिए। शनि की महादशा जब कमजोरी प्रकट करती है तो सीधे व्यक्ति उल्टा हो जाता है, उसके जीवन में कार कंटक के जाल बिछ जाते हैं। आप जैसा भी पूर्व जन्म में कम कर्म करके आए हैं, उसका प्रतिरूप, उसका प्रतिबिंब एक अच्छा ज्योतिषी आपकी जन्म पत्रिका को देख करके पता लगा लेता है। जैसा एक वकील आपके केस से समझ जाता है कि आपके ऊपर क्या धाराएं लग सकती हैं, आपका बचाव हो सकता है या नहीं हो सकता है। एक अच्छा शिक्षक अपने स्टूडेंट की स्थिति को देख करके भांप जाता है, भले घर वाले उसको बुद्धू बुद्धू कहें, लेकिन शिक्षक जान जाता है कि ये व्यक्ति, ये बालक एक दिन नाम रोशन करेगा। तो ऐसे ही एक अच्छा ज्योतिष आपके जन्मांक को, आपकी जन्म पत्रिका को या आपके हाथ की रेखाओं को देख करके भांप जाता है कि आपका आने वाला जीवन कैसा रहेगा। देखो, ज्योतिष एक गणना है, ज्योतिष एक कैलकुलेशन है, कोई जादू नहीं है ज्योतिष। शनि की महादशा से बड़े बड़े नहीं बच पाते हैं। यहाँ अगर हम रावण की बात करें, छह शास्त्रों में विद्वान, पारंगत, पांडित्य रखने वाला रावण, अठारह पुराणों, अठारह पुराण जिसके फिंगर टिप्स में हो, अनेकों शास्त्रों के भेद जानने वाला, अनेकों तंत्रों की प्रणाली को जानने वाला, अनेकों प्रकार की दुर्गा सप्तशती के पाठ के विषय की सामग्री को का मर्मज्ञ, वो रावण जब शनि की महादशा से पाला पड़ा तो घबरा गया, डर गया और क्या किया कि भगवान शिव की भक्ति रावण किया करता था। भगवान शिव की भक्ति से शिव का त्रिशूल रावण को प्राप्त हुआ था और उस त्रिशूल से रावण ने शनि को घायल किया। अब भाई रावण था तो खैर अपने आप में बहुत विद्वान भी रहा था और बड़े विद्याओं का जानकार भी था, यज्ञ की अनेकों कलाओं में हस्तगत था, हम तो आप तो एक साधारण सा हवन घर में बैठ कर के कर लेते हैं, लेकिन हवन की ऐसी कुछ गुप्त पद्धतियां होती हैं जो केवल विद्वानों के पास होती हैं। अब भगवान शिव के त्रिशूल की मर्यादा भी शनि को रखनी थी और परिणाम ये हुआ कि शनि घायल हुए और रावण ने अपनी कारगार में बंदी गृह में उल्टा लटका दिया शनि को। अब बताइए आप, किसने छुड़ाया? हनुमान जी ने। लेकिन शनि न्यायमूर्ति है, रावण का विनाश हुआ। पांडवों के ऊपर शनि की महादशा आई, किस प्रकार से राजपाट बटा और किस प्रकार से क्या हुआ किसी से छिपा नहीं है। राजा हरिश्चंद्र, कैसी कैसी परेशानियां राजा हरिश्चंद्र को शनि की महादशा में देखनी पड़ी। परिवार बिछड़ा, शमशान में नौकरी करनी पड़ी। राजा विक्रमादित्य, मैं आपको वो नाम गिनवा रहा हूं जो बड़ा धुरंधर राजा विक्रमादित्य मामूली नहीं थे। बेताल जिनको सिद्ध थे, नाना भांति की सिद्धियां जिनको सिद्ध थी, ऐसे विद्वान। तो ये ग्रहों की दशा किसी को नहीं छोड़ती है, हम में से कोई नहीं बच सकता इन दशाओं से। ज्योतिष एक बहुत सारगर्भित, एक बहुत गहरा सब्जेक्ट है। बहुत लोग उपहास भी करते हैं, लेकिन देखो भाई, उपहास वो व्यक्ति करता अच्छा लगता है जिसको ज्योतिष की नॉलेज हो। अब हम साइंस का मजाक उड़ाएं, भाई मजाक जब उड़ा सकते हैं जब हम साइंस को जानते हो, हम साइंस के विद्यार्थी हों, हम पूर्ण रूपेण हम हम साइंस क्या पढ़ते हैं, कितनी साइंस पढ़ते हैं हम, टेंथ में पढ़ लेते हैं, ट्वेल्थ में हम पढ़ लेते हैं। जो बच्चे इंजीनियर बनते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से आगे बढ़ जाते हैं। बायो वाले का तो थोड़ा बहुत नाता रहता है, खैर मैथ्स से तो नाता कट जाता है, और आजकल तो सब्जेक्ट्स के अंदर सब्जेक्ट्स मिल जाते हैं बच्चों को। तो हम सिर्फ सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं, लेकिन हम साइंटिस्ट नहीं बन सकते। तो जब किसी को जब तक किसी सब्जेक्ट की पूर्ण नॉलेज ना हो तब तक वो अपने क्षेत्र में पारंगत नहीं होता। ऐसे ही ज्योतिष है, इसमें डूबने के लिए पूरा जीवन लग जाए ना तो भी ज्योतिष मुकम्मल नहीं आती। मैं दूसरे की बात क्या करूं, आज 27 वर्षों से मैं इस क्षेत्र में हूं, 27 वर्षों से मैं इस क्षेत्र में हूं ज्योतिष के। स्टूडेंट लाइफ से पहले से ही मैं इस क्षेत्र में हूं।
लेकिन जब ज्योतिष की बात आती है और ज्योतिष की कुछ गहराइयों की बात आती है, you can't believe, ऐसा नज़र आता है कि हमें कुछ भी नहीं आता, हम माइनस में हैं। ये विद्या है, ये इतनी आसान विद्या नहीं है कि हम साहब गले में एक माला लटका लें और माथे पे तिलक लगा लें और हम बन जाएं भविष्यवक्ता। इतना आसान सब्जेक्ट नहीं है। हाँ, जोड़ तोड़ लगा लगा लेते हैं भाई, थोड़ा बहुत जो गुरुओं से सीखा है वो आता है। तो आज शनि की जो मैं महादशा की आपसे बात कर रहा हूँ, अगर आपकी कुंडली में बारीकी से इसका अध्ययन हो जाए, शनि की महादशा हो चाहे राहु की महादशा हो, यानी किसी भी प्लेनेट की महादशा हो, उस ग्रह का आपकी कुंडली में बल कैसा है, उस ग्रह का योगदान कैसा है, उस ग्रह का मतलब कैसा है, उस ग्रह का संबंध आपके जन्मांक से, आपके जीवन के किस क्षेत्र से संबंध कैसा है, बहुत बड़ी बात है ये। तो हमेशा ध्यान रखना मेरे दर्शकों, बात तो शनि की मैंने की है, अगर शनि की महादशा आए तो कभी ये मत समझ लेना कि अब बल्ले बल्ले हो जाएगी, अब लाटरियाँ निकल जाएंगी, और कभी ये भी मत समझ लेना कि हम ध्वस्त हो जाएंगे, हमारा विनाश हो जाएगा। ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बस उसे पढ़ने की देर है और कुछ मोटी सी मोटी सी बातें हैं, हमें उपचार रूप में क्या कर लेना चाहिए बताऊंगा। इस कार्यक्रम की एक खासियत है, इसमें प्रतिदिन दो मिनट के लिए आपको भगवान से जोड़ते हैं। तो आइए, आज की ध्यान साधना का समय हो चला है। आज की ध्यान साधना में हम जोड़ते हैं भगवान श्री राम से।
ॐ रामो राजमणि सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेण विहता निशाचरचमू रामाय तस्मै नमः। रामा नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽम्यहम्। रामे चित्तलया सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने। आदो राम तपोवनं दिगमनं हत्वा मृगं काञ्चनं वैदेहीहरणं जटायुमरणं सुग्रीवसंवासनं बाले निग्रहणं समुद्रतरणं लङ्कापुरे दाहनं पश्चाद्रावणकुम्भकर्णहननम् एतद्धि रामायणम्।
एतद्धि रामायणम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, राम जी की कृपा हमारे ऊपर बरस रही है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलने सामान्य हो जाए। अब आइए उपाय की बात कर लेता हूँ। शनि की महादशा जब प्रारंभ हो या उससे होने को हो, हमें शनि के विभिन्न स्तोत्रों का पाठ प्रारंभ कर देना चाहिए। हमें शनि की साधना बढ़ा देनी चाहिए, हमें हनुमान जी की साधना बढ़ा देनी चाहिए और हमें सूर्य की भी साधना करनी चाहिए। जी हाँ, सही सुन रहे हैं आप। बहुत लोग डराएंगे कि शनि सूर्य का बैर है, इसलिए जब शनि की आप महादशा में हो, अंतर्दशा में हो, तो आप सूर्य की साधना ना करें। बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। जैसे एक मंत्री है और उसकी अपने बेटे से नहीं बनती, कहाँ नहीं बनती? पॉलिटिकल वे में, राजनीतिक क्षेत्र में नहीं बनती, लेकिन घर में तो बनती है ना। किसी के घर में नहीं बनती लेकिन पॉलिटिकल वे में बनती है। तो आप ये ना समझें कि शनि जो सूर्य के पुत्र हैं वो हमेशा शनि से नाराज रहते हैं या हमेशा शनि अपने पिता सूर्य से नाराज रहते हैं, ऐसा नहीं है। हिसाब है। सुबह के समय सूर्य साधना बढ़ाइए और हनुमान जी की साधना बढ़ाइए, शाम के समय संध्याकालीन शनि की साधना बढ़ाइए, बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा। यहाँ मैं आपको उपाय इसलिए नहीं बता सकता क्योंकि ज़रूरी नहीं सभी की जन्म जन्म पत्रियों में शनि की महादशा चल रही हो या वो चल, इसके लिए मैं राय दूंगा किसी निकटतम अच्छे किसी एस्ट्रोलॉजर से अपनी जन्म पत्रिका या हाथ की रेखाएं दिखावें और फिर पूछें कि हमें क्या करना चाहिए। जो दर्शक हमारे संस्थान से लाभ लेना चाहते हैं उसके लिए वो हमारे संस्थान में कॉल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और उस माध्यम से वो हमसे सलाह परामर्श कर सकते हैं। और बहुत सारी बातें हैं, आप हमारे सब्जेक्ट सुनते रहिए, देखते रहिए, कुछ ना कुछ आपको इनसे प्राप्त अवश्य होगा। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
मुझे ये अंदर से विश्वास हो रहा था कि जो चीज़ दो तीन मैं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत मैं भी भगवान में आस्था रखती हूँ, तो मैं ये सोची थी कि मुझे वो चीज़ें मिल जाएंगी। और रियली मुझे आज यहाँ बैठ के ऐसा लगा, जो आपने दो तीन चीज़ें करने के लिए बताई हैं, कि शायद मेरी समस्याओं का हल शुरू हो गया आज से।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना न भूलें।